हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel cook with Sushma में। पैन में डालेंगे हम तेल। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए तब हम डालेंगे एक बड़ी इलायची, 3 से 4 छोटी इलायची, कुछ दालचीनी के टुकड़े, 2-3 लौंग और थोड़ा सा जावित्री। मसालों की खुशबू आने तक इसे हल्का सा हम भून लेंगे। मसालों से खुशबू आ चुकी है। अब इसमें डालेंगे हम कटा हुआ प्याज। प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसे भून लेंगे। प्याज अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। अब इस स्टेज पर हम डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। एक बड़े चम्मच है अदरक लहसुन का पेस्ट, इसे भी डाल देंगे और इसे मिलाते हुए भून लेंगे। हल्का सा इसमें पानी डालेंगे जिससे कि अदरक लहसुन अच्छे से भून जाए। इसे हम तब तक भूनेंगे जब तक इसमें से अदरक लहसुन का स्मेल ख़त्म ना हो जाए। अदरक लहसुन अच्छे से भून चुके हैं। अब डालेंगे इसमें आधे चम्मच हल्दी पाउडर, आधे चम्मच जीरा पाउडर, आधे चम्मच धनिया पाउडर और 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर। सभी मसालों को अच्छे से हम भून लेंगे। कम से कम 1 मिनट तक इसे भूनना है। जब मसाले अच्छे से भून जाए तब डालेंगे इसमें हम टमाटर की प्यूरी जो हमने बनाकर रखी है। हमने 2 टमाटर लिया था मीडियम साइज़ का, उसे हमने मिक्सी जार में पीस लिया है। अब इसे अच्छे से मिला लेंगे और टमाटर का कच्चापन ख़त्म होने तक इसे भूनेंगे। कम से कम इसे 5 से 7 मिनट तक भूनेंगे। ये देखिए मसाले कितने अच्छे से भून चुके हैं और इसमें तेल भी छोड़ दिया है। इसी स्टेज पे डालेंगे हम अब chicken. चिकन मैंने 1 किलो लिया है। अब हम चिकन को हाई फ्लेम पे भूनेंगे। अब चिकन को हम ढक के 5 से 6 मिनट के लिए पकाएंगे। ध्यान रहे कि फ्लेम हाई रहनी चाहिए, इससे चिकन में अंदर तक ग्रेवी चला जाता है और जूसी बनकर तैयार होता है। चिकन को हमें बीच में चेक नहीं करना है, इसे आराम से 5 मिनट तक पकने देते हैं। 5 मिनट हो चुके हैं, चिकन को हम चेक कर लेंगे। पहले इसमें डाल देंगे बारीक कटी हुई हरी मिर्च। एक मिर्ची को मैंने काट लिया था। साथ ही डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक और इसे अच्छे से मिला लेंगे। अब हम एक प्लेट लेंगे और सारे चिकन को इसमें निकाल लेंगे एक एक करके।
ये देखिए दोस्तों, हमने सभी chicken को निकाल लिया है। अब क्या करना है, इस ग्रेवी को हमें ठंडा होने देना है। ठंडा होने के बाद इसे मिक्सी जार में पीसेंगे। ये देखिए, इसमें मैंने सारी ग्रेवी को डाल दिया है। इसको स्मूथी पेस्ट बना लेंगे। ये देखिए, एकदम स्मूथ सा पेस्ट बनाकर हमने तैयार कर लिया है। अभी हमें वापस से कढ़ाई गरम करनी है। अब इसमें डालेंगे 2 चम्मच घी या तेल। मैंने घी डाला है, इससे टेस्ट अच्छा आता है। इसे गर्म होने देते हैं। घी हमने गर्म कर लिया है। अब डालेंगे इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट और इसे भून लेंगे। जब अदरक लहसुन का पेस्ट अच्छे से भून जाए तब डालेंगे हम ये पिसा हुआ मसाला। इसे बराबर चलाते हुए मिला लेंगे और ये जार में जो हल्का फुल्का मसाला था उसे पानी डाल के हम इसमें डाल देंगे। अब इसमें डालेंगे 1 चम्मच गरम मसाला, 1 चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च, इससे कलर अच्छा आता है। साथ ही डाल देंगे ग्रेवी के अनुसार थोड़ा सा नमक। नमक हम पहले भी डाल चुके हैं। थोड़ी सी कसूरी मेथी और 2 से 3 बड़े चम्मच काजू का पेस्ट। इसे मैंने गर्म पानी में करके पीस लिया था फुला के, और इसे एक बार अच्छे से मिला देंगे। ध्यान रहे कि मसाले को हमें हाई फ्लेम पर ही भूनना है, इसे हमें ज़्यादा कुक नहीं करना है। सारे मसाले ऑलरेडी कुक हो चुके हैं। अब इसमें डालेंगे हम बारीक कटा हुआ धनिया। सभी को अच्छे से मिला देंगे। और अब इसमें डालेंगे 2 चम्मच जितना बटर, इसे भी मिला लेंगे। अब इसमें डालेंगे chicken जो हमने निकाल के रखा था, सभी chicken को इसमें डाल देंगे और इसे एक बार अच्छे से मिला लेंगे ताकि सारे मसाले, सारे फ्लेवर chicken के अंदर आ जाए। इसे मैंने अच्छे से मिला दिया है। अब 2 मिनट तक इसे ढक के हम पका लेंगे। हाई फ्लेम पे ही पकाएंगे, ध्यान रहे। चलिए 2 मिनट हो चुके हैं, इसे हम चेक कर लेते हैं। chicken lababdar हमारा बनकर तैयार है। गैस की फ्लेम ऑफ करेंगे और सर्विंग बाउल में इसे निकाल लेंगे और इसे हम रोटी, चपाती, नान वगैरह के साथ खा सकते हैं। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए। पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए chicken lababdar को हम सर्व कर लेते हैं। चलिए सर्व करते हैं। लेंगे एक बाउल, इसे हम धनिया से गार्निश कर लेंगे।
Chicken.